असलाम अलेकों मैं सभिया हुसिन शेक आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स दो एप्रेल की राद 11 बजे जन कल्यान नगर सोसाइटी मलार वेस्ट की पाची मंजिल पर रहने वाले बुजरूक दमपत्ती के बेडरूम में पटाके की आवाज आई जिसे देखने वो दोनों बेडरूम में आए और देखा कि उनके रूम में तामे की एक तुकड़ा मिला जो गोली जैसे दिख रहा था राज जादा होने की वज़े से उन्होंने अपने दामाद को फोन किया सुबा दामद ने घटना इस्तल देखा और मालवनी पुलिस के कंट्रोल रूम में फोन किया फोरन पुलिस वहाँ पहुची और जाच की पूरे बेडरूम को देखने के बाद पता चला किसी ने बाहर से एक राउंड फायर किया है जो उनके बेडरूम में खिड़की से होकर दिवार पर लगा मालवनी पुलिस ने अग्यात लोगों के खिलाफ आईपीसी की धारा 336 के साथ इंडियन वेपन एक्ट की धारा 3,4,25 के तहत गुनाद दर्ज किया चार एफरेल को क्राइम ब्राइच उनीट 11 के पुलिस नायक अजे कदम को खबर मिली के दो लोग किसी गलत काम को अंजाम देने की नियस से मारवे रोड खरडी मालवनी आने वाले है क्राइम ब्राइच उनीट 11 के प्रभारी सीनियर प्याई चीमा जी अड़ों ने अपनी टीम के साथ जाल बिछा कर दो लोगों को रोक कर पुस्ताच की तो उनके पास से पुलिस को एक देसी पाच बोर की रिवोलवर और एक जिन्दा कार्थुस मिला सक्ती से पूछताच करने पर दोनों ने अपना नाम अनिकेत अरून परिहार उम्र 22 साल दूसरे का नाम क्लाइफ क्लारेंस बरेटो उम्र 20 साल दोनों मालवनी के खरोडी गाओ के में ही रहने वाले है और उन्हें जानकारी दी के ये बंदुक कुछ दिन पहले मतुरा से लाए थे और अकेले दिखने वाले लोगों को बंदुक दिखा कर लूट लेते थे दो एपरेल की रात गलती से उन से एक फायर हो गया था इस कुबल नामे के बाद मालवनी पुलिस टेशन में इनके खिलाब धारा 325 इंडियन आर्म एक्ट 37 ब्रैकेट 1 एकेस साथ महाराश्टु पुलिस एक्ट की धारा 135 के तहत केस दर्जकर दोनों को गिरफतार कर लिया वहीं दूसरी खबर विवंडी से है 6 एपरेल की रात 8 बजे के करीब राना बस्टॉप रिलाइंस पेट्रोल पम के पास अंजुर फाटा रोड पर एक कमपनी में अचानक आग लग गई इस आग के भुजाने में विवंडी 5 ब्रेगेट की तीन जंबो वाटर टेंकर और विवंडी 5 ब्रेगेट के अनुसारी आग कैसे लगी इसका पता लगाया जा रहा है और इसमें कितना नुकसानवा है अभी पता नहीं चल सका है गनीमत ये रही इस आग से कोई जीविधानी नहीं वी ना किसी के घायल होने की खबर है तमाम खबरों को देखने के लिए दे खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें